नमस्कार किसान साथियों, मैं गुहाराम केवट और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Nishad farming. किसान साथियों, जैसा कि आप सब जानते हैं, बैगन की खेती एक अच्छी खेती है, जो फ़ायदेमंद खेती है। मतलब इसको करके किसान अच्छे से मुनाफा कमा सकती है। और ये फसल ऐसी फसल है जो मतलब साल भर चलने वाली फसल है। अगर इसका सही तरीके से देखभाल किया जाए तो ये साल भर चल सकती है। लेकिन इसमें जो एक सबसे बड़ी समस्या आती है वो है कि तने में तना छेदक, फल फल छेदक, ये दोनों समस्या एक ऐसी समस्या है जिसके चलते किसान बहुत परेशान रहता है। उसमें तरह तरह के दवाई का छिड़काव किया जाता है, लेकिन वो कंट्रोल नहीं हो पाता। किसान भाई क्या करते हैं, इसके तने में छिड़काव करते हैं, लेकिन कीड़ा इसके अंदर में लगा रहता है। ऐसे में किसान भाई परेशान हो जाते हैं, एकदम हताश हो जाते हैं कि मेरा अधिक से अधिक खर्चा हो रहा है, पता नहीं इसमें से मैं अपना इनकम कर पाऊँगा कि नहीं, अपना रोजी मजदूरी निकाल पाऊँगा या नहीं निकाल पाऊँगा। इस तरीके से वो हरास हो जाते हैं। ऐसे में किसान भाइयों के लिए मैं एक, एक छोटा सा जुगाड़ बता रहा हूँ। मैं भी एक पेशे से किसान हूँ। किसान साथियों, आप आपके देख रहे हैं, ये मेरे सामने में एक डब्बा रखा हुआ है। ये डब्बा रखा हुआ है, इसमें मैंने पानी डाल दिया है। पानी डाल दिया है और ऊपर में एक लाइट लगा दिया हूँ। लाइट सौ वाट का है और लाइट के ऊपर जस्ट मैंने ये लगा दिया है, क्या बोलते हैं इसको, प्लास्टिक का है ये। मैं इसको इसलिए लगाया हूँ, बहुत से किसान भाई सोच रहे होंगे कि फसल के पास लाइट लगाया होगा रोशनी के लिए। ऐसा नहीं है, मैं इसको इसलिए लगाया हूँ कि ये लाइट लगाने से आसपास के जो इल्ली रहती है, जो ज़्यादातर कहा जाए कि जो फल छेदक, तना छेदक, ये तितली तितली के रूप में रहती है, जो रात में एकदम सक्रिय रहती है। और हम लोग क्या करते हैं कि दवाई छिड़काव करते हैं कब, मतलब जब कीड़ा लग जाता है, तने में कीड़ा लग जाता है, फल में कीड़ा लग जाता है, उसी को देख करके हम दवाई का छिड़काव करते हैं। जबकि जो ये कीड़ा लगा लगने का मतलब कारण क्या है, ये कीड़ा इसके अंदर में आता कैसे है, इसकी जानकारी हमें नहीं रहती है। और हम दवाई जो छिड़कते हैं वो केवल कीड़ा मारने की दवाई छिड़कते हैं। तो ऐसे में समझने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो तने में लगती है कीड़ा, उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, ये कहाँ से आखिर आती है। भाटा के अंदर में देखेंगे तो अंदर में कीड़ा रहता है, ऐसा लगता है कि फल के अंदर से ये पैदा हो गया है। ऐसा नहीं है। यहाँ पे एक छोटा सा मैं दिखाऊंगा आपको, ये पानी में गिरा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये छोटा छोटा ये दिख रहा है आपको, ये यही इसका कारण है। ये क्या करता है रात में तने जैसे कोमल भाग है, सबसे पहले तो ये क्या करेगा, जब फ्लावरिंग नहीं आएगा ना आपके बैगन में तो सबसे पहले ये क्या करता है कि आपके बैगन के तने में डंक मार देता है। डंक मारने के बाद अंदर में ये अंडा छोड़ देता है। अंडा छोड़ने के बाद वो अंडा से जैसे ही कीड़ा पैदा होता है, कीड़ा पैदा होता है तो फिर वो कीड़ा भी बढ़ते जाता है और तना भी को खाते जाता है। अंदर में ही उसका पूरा भोजन का व्यवस्था बना देता है वो इल्ली जो है। तो ऐसे में क्या करना चाहिए कि ये जुगाड़ किसान भाई को अपनाना चाहिए। यहाँ पे ज़्यादा खर्चा नहीं है, एक छोटा सा ड्रम लगे यहाँ छोटा सा, और उसको क्या करना है, ऐसे रख के उसके ऊपर एक लाइट लगा देना है। लाइट लगाने के बाद में नीचे में पानी डाल देना है। जो आपने बर्तन रखा है नीचे में, इस टाइप का बर्तन रख दीजिए, उसमें पानी रख देना है। पानी में करना क्या है कि आपको थोड़ा सा दवाई डाल देना है। ऐसा दवाई डालना है जिसमें कि इसमें अगर वो तितली जाती है तो मतलब उसमें अगर थोड़ा सा भी संपर्क हो जाए, अगर बाहर भी निकल जाती है तो भी ख़त्म हो जाए, ऐसे टाइप के मतलब इसमें दवाई डालना चाहिए। मैंने ये इसमें डाला है सोलोमान। सोलोमान को मैंने थोड़ा सा इसमें डाल दिया है ताकि यहाँ पे जो इल्ली गिरे वो ख़त्म हो जाए, तितली तितली जो गिरे वो ख़त्म हो जाए। इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं। अब इसमें खर्चा की बात करते हैं तो खर्चा इसमें ज़्यादा नहीं है। ये सौ वाट का बल्ब है, पंद्रह से बीस रुपया में ये बल्ब आ जाएगी, होल्डर आ जाएगी। और कुछ वायर सभी किसान भाई के पास तो लाइट की व्यवस्था रहता है, वहाँ से लाइट ले आएंगे। और ये छोटा सा बर्तन लगभग सौ दो सौ में एक काम हो सकता है और सौ दो सौ के खर्चे से आपका बैगन का प्लाट पूरा सुरक्षित हो जाएगा। मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ। यहाँ पे मैं इसको लगाने के बाद पूरा कंट्रोल मेरे बैगन के प्लाट में पूरा कंट्रोल है, इल्ली कहा जाए। यहाँ पे इल्ली मतलब मेरे बैगन को कोई भी प्रकार से नुकसान नहीं कर रही है। कारण यह है कि मतलब मैंने ये जुगाड़ लगा दिया है। रात को मैं इसको लाइट को जलाता हूँ और इसमें तितली जो अंडा देने वाली तितली रहती है, इसके प्रकाश को देख करके आती है और इसमें गिर जाती है और यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो अगर आपकी ये जो अगर आपको ये जुगाड़ अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।